नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और उनके headquarters के बारे में, और साथ ही साथ मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनका स्थापना कब हुई थी। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। नंबर वन है W H O. W H O होता है दोस्तों, इसकी फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो डब्ल्यू एच ओ का हिंदी में नाम होता है विश्व स्वास्थ्य संगठन और इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस के लिए। मुख्यालय है डब्ल्यू एच ओ का जेनेवा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट आता है हमारा नासा। नासा एक अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। नासा की फुल फॉर्म होती है दोस्तों National Aeronautics and Space Administration. तो नासा का जो हिंदी में नाम है वो है राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। नासा की जो स्थापना हुई थी वो उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी और नासा का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है। नेक्स्ट ले लेते हैं हम आईसीसी। आईसीसी दोस्तों इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। तो जैसा कि इससे के नाम से ही हमें मालूम पड़ रहा है कि ये क्रिकेट से संबंधित संस्था है। तो आईसीसी का जो हिंदी में नाम होता है वो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। तो दोस्तों पूरे वर्ल्ड में जो भी क्रिकेट मैच रेगुलेट कराता है वो आईसीसी ही कराता है। आईसीसी की स्थापना पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को हुई थी और मुख्यालय इसका दुबई में है। नेक्स्ट ले लेते हैं दोस्तों हम UNICEF। UNICEF की वैसे तो कई फुल फॉर्म हैं, लेकिन इसकी जो लेटेस्ट फुल फॉर्म है वो यही है, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड। अगर आप इसको नेट पर सर्च करेंगे तो आपको इसकी और भी फुल फॉर्म मिल जाएंगी, लेकिन वो पहले की फुल फॉर्म थी। अभी इसकी जो लेटेस्ट फुल फॉर्म है दोस्तों वो यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड है। तो UNICEF दोस्तों इसका हिंदी में नाम होता है अंतर्राष्ट्रीय बाल कोष। UNICEF की स्थापना हुई थी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस के लिए और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। अभी इस वीडियो में और भी headquarters हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो की अगर आप pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा वर्ल्ड बैंक। तो दोस्तों वर्ल्ड बैंक का कोई फुल फॉर्म नहीं है क्योंकि इसका पूरा नाम ही दिया हुआ है यहाँ पे। तो वर्ल्ड बैंक के लिए हिंदी में बोलेंगे विश्व बैंक। स्थापना हुई थी वर्ल्ड बैंक की जुलाई उन्नीस सौ चवालीस में। मुख्यालय इसका वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है।
नेक्स्ट ले लेते हैं हम सार्क। तो दोस्तों सार्क में कई कंट्रीज़ हैं जो इसमें आती हैं, तो अगर आप उस आपके लिए वो वीडियो देखना है, आपको याद करना है, तो आप इस वीडियो की प्लेलिस्ट में आके, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आके उस वीडियो के लिए भी देख सकते हैं और फर्स्ट कमेंट पे आपके लिए उस वीडियो का जो है वो लिंक मिल जाएगा। तो उसमें मैंने एक ट्रिक बताई है जिससे आपको बिल्कुल याद हो जाएगा कि सार्क में कौन-कौन सी कंट्रीज़ होती हैं और सार्क के बारे में मैंने काफ़ी डिटेल में बताया है। तो सार्क के दोस्तों फुल फॉर्म होती है South Asian Association for Regional Cooperation. Hindi में इसका नाम होता है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। सार्क की स्थापना हुई थी 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी के लिए और इसका मुख्यालय काठमांडू नेपाल में है। नेक्स्ट ले लेते हैं हम FIFA. तो FIFA की फुल फॉर्म होती है international federation of association football. तो हिंदी में इसका नाम होगा एसोसिएशन एसोसिएशन फुटबॉल का अंतर्राष्ट्रीय संगठन, सॉरी महा महासंघ। स्थापना हुई थी FIFA की 21 मई 1904 के लिए और इसका मुख्यालय जो है दोस्तों ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट है हमारा नाटो। तो नाटो की दोस्तों फुल फॉर्म होती है North Atlantic Treaty Organisation. Hindi में इसका नाम होता है उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। स्थापना हुई थी नाटो की 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास के लिए और इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों जो मुख्यालय वो ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। नेक्स्ट आता है दोस्तों इसरो। इसरो जो है भारत की एक अंतरिक्ष एजेंसी है। इसरो की फुल फॉर्म होती है दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च organisation. तो हिंदी में इसका नाम होता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। स्थापना इसकी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर यानी कि दोस्तों को इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे 1969। तो 15 अगस्त 1969 को इसरो की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय दोस्तों बेंगलोर कर्नाटक में है। नेक्स्ट आता है दोस्तों बीसीसीआई। जैसा कि आप पिछली वीडियो में देखा आपने पिछले पेज में कि मैंने आईसीसी के लिए बताया था, तो पूरे वर्ल्ड में जो क्रिकेट का मालिक कह सकते हैं हम वो आईसीसी है, ठीक है। और इंडिया में जो क्रिकेट के लिए कंट्रोल करता है उसको हम बोलते हैं बीसीसीआई। तो बीसीसीआई की फुल फॉर्म होती है board of control for cricket in India, board of control for cricket in India. तो दोस्तों बीसीसीआई को भारत में हिंदी में बोलेंगे भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। स्थापना हुई थी इसकी दिसंबर 1928 में और मुख्यालय है इसका मुंबई भारत में।
तो ये थे दोस्तों 10 मेन मेन ऑर्गेनाइजेशंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।